Hello everyone, welcome back to my channel, मैं डॉक्टर बंजिना गुपता, आज B.S.C. सेकेंड यर की सीरीज में जो टॉपिक डिसकस कर रहे हूं, that is Morphology of Paila, यानि Paila की बायस अंरचना, Paila को हम हिंदी में गोंगा भी बोलते हैं, Paila जो है एक Fresh Water Organism है और जनरली ये Fields में भी हमें, लेंड पर भी दे मोइस्ट कंडिशन में देखने को मिलता है, और उसका खारण ये भी है कि इसके इंदर जो दोनों तरह का Respiration होता है, मींस Arial Respiration और Aquatic में जली सोसन और बाईवी सोसन दोनों ही देखने को मिलते हैं, इसलिए ये दोनों कंडिशन में ये सर्वाइब कर पाता है, लेकिन Mostly ये Water और जो है ये Moist Condition में ज़्यादा देखने को मिलता है, और इसका जो Locomotion ये जो ओपर कुलम होता है, उसके जस्ट पीछे इसके जो है Foot होता है, तो Foot जो है जब इसको Crawl करना होता है, तब ये अपने Foot को जो है Extend करता है, Muscles होती है, Columular Muscles होती है, जिसके थूँ ये जो है Regulate होता है, उससे ये अपने Foot को बाहर की तरफ निकाल के Surface से Attach कर लेता है, और फिर ये Move करता है, तो ये सब चीज़ें और भी सरे Points हैं, जो कि आगे डिसकस करेंगे, अभी आज जो हम डिसकस करें हैं, वो मेनली इसकी Morphology के बारे में, Let's begin today's topic, Morphology of Pyla, यहनि Pyla की भाहर सनचना, और जो particular जिस species के हम डिटेल स्टडी करेंगे, that is Pyla Glowosa, यहाँ पर जो पाइला है, उसके उपर जो है Calcium Carbonate की Shell present होती है, जो कि उसका Exoskeleton form करती है, तो यह जो Cell है, वो इसकी Calcium Carbonate की बनी होती है, होती है, तो यहाँ पर जो Exoskeleton in the form of Shell, that is form of Calcium Carbonate, commonly, बट एक इसके अंदर एक specific character भी देखा जाता है, suppose जिस condition में, या जिस surroundings में ही रहता है, उसका development, उन conditions में इसका development हो रहा है, जहाँ पर strontium की quantity जादा है, तो इसकी जो Shell है, वो बजाए Calcium Carbonate के strontium से develop होती है, यह इसका specific character देखने को मिलता है, Gastroports के अंदर खास तोर पे, अब जो हम Exoskeleton जो पूरा है, जो Calcium Carbonate से बना हुआ है, उसको हम देखें, तो वो consist of continuous world coils, इसके इंदर पूरी coils हमें दिखाई देती है, जो की इसका specific character होता है, अब इस world में हम देखें, तो apex of cell, that is smallest, इसका जो world है, वो apex form करता है, उस और जो body worlds से जो next होता है, that is penalty mate world, जो इन worlds को separate करते हैं, उन्हें हम बोलते हैं, sutters, यह जो है, वो sutters बोले जाते हैं, यह जो है, यह body worlds है, body worlds में हम देखें हैं, तो हमें जो दिखाई देती हैं, जिन हम varices कहते हैं, और singular में हम इसे varics कहते हैं, यह जो है, इसा माने जाता है, जो कि यह आपको थोड़ी faded दिख रही होंगी, तो जो faded है, वो इसलिए हैं, कि जो इस टाइम ऐसा माने तो जो एक breakdown आता है, secretion का, तो उस टाइम पर जो है, यह जो हमें light दिखाई देती हैं, और यह जो है, consist of continuous wall coiled around central axis, which lie on different planes and known as cony spiral, जो पूरी cell की, जो क्योंकि एक central axis की चार ओर rotate होती है, भी बनती है, वो spring की तरह है, तो इसलिए हम इसको spiral, जो है, cony spiral कहते हैं, और जिनका number usually 65 होता है, smallest और जो apex form करती है, that is, lies on the apex, that is smallest and oldest होती है, और उसके बाद जो है, size बढ़ती जाती है, just preceding to the body world is penultimate world, whole series of body world called aspire, जो पूरी series है, उसको हम कहते हैं, spiral, अब इसके अंदर और चीज़ देखें हम तो, internally, जो पूरी जो shell है, यहाँ पर हमें इन में separation दिखाई दे रहा है, but internally, there is no separation, that is unilocular, all these, जो lines of growth हैं, या all the walls are communicate to each other, वो सब एक दूसरे से आपस में connected होते हैं, इसलिए इसको नाम दे दिया, unilocular, externally successive walls, demarketed by lines, that is sutter, जो मैंने आपको बताई हैं, यह lines जो होती हैं, यह आपको जो thick lines देख रही होंगी, हम इन्हें body, जो हमें यह lines देख रही हैं, इन्हें body world भी कहते हैं, lines of growth भी कहते हैं, viruses भी कहते हैं, और जो इनको separate करती हैं, demark करती हैं, that is sutters, जो आपको thick lines देख रही हैं, यहाँ पर वो sutters, यहाँ पर यह है, यह है, यह है, वो sutters form करती हैं, body world open out ventrally by mouth, which is covered with operculum, अब हम बात करते हैं, यहाँ पर यह है, यह इसकी opening होती है, जो कि operculum से covered रहती है, यह जो है, इसकी margin जो हमें दिखाई दे रहे हैं, यह इसका mouth, peristorm, that is mouth form करते हैं, जिसके दुआरे यह open रहता है, और इस पर एक lid like structure लगा रहता है, जिसे हम operculum कहते हैं, outer margin जो है इसका peristorm का, वो outer lip form करता है, जो इनर margin है, वो inner lip form करता है, यह जो है, यहाँ पर इसके पीछे जो है, पूरा column होता है, ओपर कुलम में ही, पीछे की तरफ column होता है, जो कि इसलिए, inner lip को जो है, वो columnar lip भी बोड़ते हैं, columnar जो है, वो पीछे की तरफ होता है, जिससे यह columnar muscles होती है, जिससे यह open column जो है, अटेच रहता है इसका, अब यहाँ पर जो है, यह जो इनर और columnar lip है, उस columnar lip के margin पे ही, जो है, अम्लिकस प्रेजेंट होता है, यह ओपिनिंग होती है, यह हमके एक पोर लाइक स्ट्रक्चर होता है, तो अम्लिकस की presence हर एक के अंदर होना compulsory नहीं है, ट्रेटॉन एस एक जमपल है, जिसके अंदर जो है, अम्लिकस प्रेजेंट नहीं होता, तो उसे हम बोलते हैं, अनफर्फॉरेटेड या अनम्लिकेटेड, जबकि जो पाइला है, वो अम्लिकेटेड है, क्योंकि इसके अं पर जो आपको पाइला दिखाई दे रहा है, यदि हम पाइला को जो आपको ये facing हम देख रहे हैं, तो इसको मैं ऐसे करके देख रहे हूं, तो इसका जो नीचे ओपर कुलंब वाला पार्ट है, वो हम मेरे left hand side पे आ रहा है, तो मीस, जब हम पाइला को इस तरह से प्लेस कर या हमके left hand side है और anti clockwise भी कह सकते हैं, तो वो बोला जाता है sinistral, बट यदि यही ओपर कुलंब, जब apex को हम उपर की side रखें और उसको देखें, और उसका ये जो ओपर कुलंब बाला पार्ट जो है वो right hand side पे हो, तो हम उससे बोलते हैं dextral, तो इसकी shell जो है वो two types की होती ह एक होती है dextral और एक होती है sinistral, तो when apex is upward and it shows clockwise coiling, तो जो हमें वो coiling है पूरी, वो clockwise दिखाई देगी, तो clockwise दिखाई देगी, तो इसकी जो ओपर कुलंब है वो right hand side पे होगा, बट जब coiling जो है, यदि यह sinistral होगा, तो इसकी जो coiling है वो हमें anti clockwise दिखाई देगी, और इ left hand side दिखाई देगा, तो इस तरह से जो है, वो हमें इसके अंदर जो shell है, वो दो तरह की दिखाई देती है, एक dextral और दूसरी sinistral, और एक जो इसका regulation है, वो cytoplasmic, महलब यह dextral होगा की sinistral होगा, यह regulate होता है, cytoplasmic inheritance के दौरा, जो की बहुत rare देखने को मिलती है, बहु वो cytoplasmic inheritance से वो देखने को मिलती है, जिससे कि यह हमें, उसके अंदर हमें जो coiling है, और जो operaculum की position है, वो पता चलती है, कि यह जो है, वो sinistral है, या dextral है, I think आपको समझ में आगया होगा, फिर भी कोई डावट है, तो comment section में जरूर में जरूर मेंजन करें, thank you so much